जहाँ ना पहुँचे रवि वहाँ पहुँचे कवि। तो मीडिया कवि के बराबर है। वे लोग कहाँ पहुँच जाए, कब पहुँच जाए, हमको अपना एविडेंस रखना पड़े। स्थानीय नीति का मतलब क्या? पारसनाथ पहाड़ की स्थानीय नीति नहीं, स्वर्ण रेखा नदी की स्थानीय नीति नहीं, वहाँ के लोगों यानी वो नीति इंसान की। का एक वैकेंसी था, उसमें लिखा था only Bihari candidates are allowed. ये तो वही बात हुई ना कि माने भारत का वैकेंसी है और लिखा जा रहा है ओनली पाकिस्तानी आर अलाउड. नहीं, हम तो धनबाद या बोकारो से लड़ेंगे, वहाँ खतियानी जीत नहीं पाता है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं The News Post, मैं हूं रंजना। मैं इस वक्त मौजूद हूं मोराबादी के ऑक्सीजन पार्क में। इस वक्त बात करेंगे jayram mahto. रांची पहुंचे हैं आप, क्या कारण है आनन फानन में रांची आना पड़ा?
नहीं, रांची एक्चुअली किसी काम से आए थे, काम था।
अच्छा, तो मी, लेकिन मीडिया को फिर बुलाया आपने?
चूँकि मीडिया बंधुओं का कहना है कि रांची जब भी आइएगा एक बार सूचना दीजिएगा, और हम मीडिया का सम्मान करते हैं। मीडिया के कारण ही हमारा आंदोलन आज जन आंदोलन बना है, तो मीडिया के सदैव सम्मान किए हैं। तो इसलिए हमने कहा कि एक बार जा रहे हैं तो यदि कोई फुर्सत में है तो उनसे सिर्फ समाचार दीजिए, हम लोग रांची आ रहे हैं। तो बाकी सब कुछ नहीं, हम लोग काम से आए थे।
कुछ पेपर लेकर आए हैं, इस पेपर का मकसद बताइएगा।
इस पेपर को हम हमेशा लेकर चलते हैं क्योंकि हमको लगता है कि पता नहीं मीडिया कब आ जाए, जहाँ ना पहुँचे रवि वहाँ पहुँचे कवि। तो मीडिया कवि के बराबर है। वे लोग कहाँ पहुँच जाए, कब पहुँच जाए, हमको अपना एविडेंस रखना पड़े, इसलिए लेके चलते हैं। ये पेपर झारखंड की बदहाली को बताता है, किस प्रकार झारखंड लुटा जा रहा है, किस प्रकार झारखंड मिटाने का प्रयास कर रहा है, इसलिए पेपर लेके चलते हैं।
आपके पास पांच कोई एजेंडा है, जैसा आप कहते हैं कि हम झारखंड को विकास में प्रगति में आगे ले जाएंगे, क्या है पांच एजेंडा?
हाँ बिल्कुल है, बिल्कुल एजेंडा है। पहला एजेंडा मेरा ये रहेगा, हाँ मौका नहीं, हम कल्पना की बात करते हैं और सरकार जो है वही करे ना मेरे एजेंडे को।
अगर मौका मिलता है तो। नहीं, कल्पना तब्दील हो जाएगा मौके में।
नहीं ठीक है, कोई कल्पना की बात करते नहीं तो कहीं कुछ। पहला है कि झारखंड एक खनन क्षेत्र है, आपको खनन पर बहुत वैचारिक बात करनी होगी। खनन के लिए, खनन के करना कोई अपराध नहीं है। खनन अगर विकास के लिए है तो खनन आप कीजिए, लेकिन उसके लिए आप प्लान ए प्लान बी होना चाहिए। प्लान बी ये होना चाहिए कि आप जहाँ खनन करते हैं उस क्षेत्र को आप कहाँ शिफ्ट करते हैं। आपके पास प्लान बी नहीं है। प्लान बी ये होना चाहिए कि आप उस क्षेत्र को कहीं शिफ्ट करें। दूसरी बात, उस खनन से अगर रोजगार का सृजन अवसर होता है तो जो लोग वहाँ से शिफ्ट कहीं और हो रहे हैं उनका दावा होना चाहिए, क्योंकि वो उनकी ज़मीन उनकी माटी वहाँ से छीनने काम करती है। स्थानीय नीति का मतलब क्या? पारसनाथ पहाड़ की स्थानीय नीति नहीं, स्वर्ण रेखा नदी की स्थानीय नीति नहीं, वहाँ के लोगों यानी वो नीति इंसान के लिए। तो वहाँ के जो इंसान हैं उनका जब तक आर्थिक विकास नहीं होगा, आप किसी राज्य का विकास कैसे मान सकते हैं? और उसका विकास तभी होगा जब उसको नियोजन के अवसर प्रदान किए जाए, जब उसको नियोजन का मौका दिया जाए, और वो तब हो सकता है जब आप उसके लिए सोचे, उसके लिए आप बैठ के सोचे, लेकिन आप उसके लिए सोचते ही नहीं हैं।
ये दूसरा होगा, तीसरा? हम्म
तीसरा ये हुआ कि एजुकेशन सिस्टम, अभी पढ़ रहे थे एक न्यूज़ के माध्यम से कि झारखंड के बच्चे टेंथ तो ये तो इस तरह बहुत सारा के स्पेलिंग नहीं बता पा रहे।
हम्म
तो उसमें क्या होगा कि झारखंड के सिलेबस में उन चीज़ों को आपको समाज ही पढ़ाना ना, तो समाज में और इतिहास पढ़ाना है तो इतिहास में आप नेपोलियन बोनापार्ट की जगह बिरसा मुंडा को पढ़ाइए, वो बिरसा मुंडा को मजे से पढ़ेंगे। जब वो बात करेंगे उली हाथों की, जब वो बात करेंगे सोना हाथों की, जब बात करेंगे मंग माने बिरसा मुंडा की, उनके माता पिता की, जंगल नदी पर्वत की, तो उनके दिमाग में ये सब चीज़ें आएंगी। तो इससे अच्छा है नेपोलियन बोनापार्ट का आपका जिब्राल्टर की चट्टान से अच्छा है पारसनाथ के पहाड़ को पढ़ाइए।
चौथा,
चौथा है, सबसे पहली बात है मेडिकल फैसिलिटी अच्छी होनी चाहिए। और मेडिकल फैसिलिटी, क्योंकि झारखंड एक खनन क्षेत्र में बसा है, जितना खनन होगा उतना उस धुएं से, प्रदूषण से बीमारी होने की भी आशंका बनती है। इसलिए मेडिकल फैसिलिटी को भी दृढ़ता के साथ एक प्लानिंग के तहत, एक विजन के तहत मजबूत करना होगा और आम व्यक्ति को उससे जोड़ने का अवसर प्रदान करना होगा।
पांचवा कुछ?
पांचवा, नियोजन नीति बहुत पुख्ता होनी चाहिए। अगर नियोजन नीति पुख्ता नहीं होती है तो अन्य, वहाँ आपका टाटा मोटर्स का एक वैकेंसी था, उसमें लिखा था only Bihari candidates are allowed. ये तो वही बात हुई ना कि माने भारत का वैकेंसी है और लिखा जा रहा है only Pakistani are allowed. Jharkhand में कंपनी, झारखंड में पेमेंट मिलेगा, झारखंड में उस कंपनी का सब कुछ है और वहाँ लिख रहे हैं बिहारी कैंडिडेट्स आर अलाउड. तो राजद्रोह का मामला तो पहले उस कंपनी पे।
भाषा संघर्ष मोर्चा 1932 खतियान में यू टर्न ले लिया है क्या? आपका जो मोर्चा शुरू हुआ था भाषा संघर्ष से शुरू होकर 1932 पर अटके।
नहीं नहीं, हम लोग तो I turn पे हैं। I turn नहीं होता है, आई सीधे जाता है, आई है हम लोग, कोई यू टर्न नहीं है मैडम। हम लोग आई के साथ हैं और I turn में ही हैं। हमारी लड़ाई बिल्कुल मंजिल की ओर है। हम लोग धीरे धीरे खिंचते खिंचते।
गीता श्री उरांव ने आपको एजेंट बताया है पार्टियों के, क्या उनके ही बातों को लेकर जवाब देकर यहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं क्या?
ना ना ना, गलत बात है, बिल्कुल नहीं।
नहीं,
हम आए थे मुद्दों पर बात करने और हमने तो पहले ही कहा कि सब सवाल पूछा ही ना जाए। हमने तो कहा कि ये पूछिए कि झारखंड को नुकसान क्या होगा अगर आंदोलन नहीं होता है तो। मैं उन मुद्दों पर बात करने आया हूँ, मैं किताब लेके आया हूँ, सारी चीज़ें लेकर आया था।
यहाँ विपक्ष है अपना, वो भी रोल अदा करती है, लेकिन यहाँ इतने क्रांतिकारी नेता बहुत सक्रिय हो गए हैं इन दिनों।
नहीं, यहाँ पक्ष विपक्ष दोनों एक हैं, दोनों एक थाल के चट्टे बट्टे हैं।
लेकिन विपक्ष की जो भूमिका होती है वो अहम होती है।
विपक्ष की भूमिका केवल धार्मिक मुद्दों पर रहती है इस देश में, चाहे राज्य की बात करें चाहे केंद्र की बात करें, पक्ष और विपक्ष इन्हीं मुद्दों पर गहमा-गहमी करते हैं। भाषा आंदोलन में आज तक कोई विपक्ष का मुंह से आवाज़ नहीं निकला, कोई विधायक के मुंह से आवाज़ नहीं निकला कि भाषा का मामला, स्थान नीति पर ये बात नहीं करते हैं, ये नियोजन नीति पर बात नहीं करते हैं, ये केवल कोयला की काली कमाई पे अंदर अंदर बात करते हैं। विपक्ष को कोई मुद्दा नहीं है राज्य में, इसीलिए पक्ष और विपक्ष दोनों को सबक सिखाने का वक्त आया है।
आप किसी के एजेंट नहीं हैं।
ना मैडम, एजेंट बन के क्या करेंगे, हम क्रांतिकारी हैं और जन।
फंडिंग कहाँ से आ रहा है?
अच्छा एक बात बताइए, फंडिंग आप कैसे लग रहा है कि फंडिंग किस विषय, हमको तो अब तक समझ में कि फंडिंग मतलब कैसे लग रहा है, फंडिंग कहाँ सभा का? एकदम सटीक उत्तर। मानव श्रृंखला में मैंने गिना था चौवन डीजे था, चौवनों का एड्रेस देंगे आप जाके पूछिएगा, सब के सब फ्री में आए थे मैडम, सब के सब फ्री में आए थे। उसने पेट्रोल तक नहीं मांगा था, कुछ तक नहीं मांगा था। रहा त्रिपालिंग का, चूंकि टेंट बनता है, आज त्रिपालिंग भी जो लोग कर रहे हैं वे लोग डिस्काउंट में दे रहे हैं। अगर सौ रुपया रेट है तो वे तीस पैंतीस चालीस में कर रहे हैं।
पूरे झारखंड में या फिर कोयलांचल की बात कर रहे हैं?
नहीं, पूरे झारखंड में आग लग चुकी है, सब लोगों का आहत हैं, सब लोग दुखी हैं, सब लोग दर्द में हैं, इसीलिए पूरे हिंदू सॉरी सॉरी पूरे झारखंड की अगर हम बात करें तो ऐसा कहीं फंडिंग नहीं। उसके बाद आप तो हम बार बार कहते हैं कि एक बार
क्रांतिकारी jayram mahto को चुनाव लड़ने का मौका मिलता है, क्या वो टुंडी से चुनाव लड़ेंगे?
नहीं, टुंडी से तो कोई लोकल जीत जाता है।
लेकिन हवा तो ऐसा बह रहा है कि वो चुनाव टुंडी से लड़ेंगे।
नहीं, हम तो धनबाद या बोकारो से लड़ेंगे, वहाँ खतियानी जीत नहीं पाता है। अगर मिला, मिला मौका तो मिला मौका तो नहीं रांची आ जाएंगे, रांची में भी खतियानी जीत नहीं पाता है। टुंडी तो
ऐसा, लेकिन आप जीतेंगे? आपको लगता है?
हारने के लिए आएंगे, हार ही जाएंगे तो क्या दिक्कत है, लेकिन ट्राई कर लेंगे। जहाँ खतियानी लोग नहीं लड़ते हैं, अगर लड़ना ही पड़ा तो खतियानी जगह में काहे लड़ेंगे, वो खतियानी नहीं जीत, टुंडी में खतियानी जीत जाता है।
टुंडी से नहीं लड़ना।
शुक्रिया।
धन्यवाद।
ये थे jayram mahto और ये खतियानी के बारे में जो कह रहे हैं वो तो आप समझ ही लिए, लेकिन ये जो भीड़ था इस भीड़ से भी आप अंदाज़ा लगा लीजिए ये इनके ही समर्थक हैं। टाइगर इनके सरनेम में अब लग चुका है और इनका कहना है कि ये कई मुद्दों को लेकर रांची पहुंचते हैं तो ये मीडिया को बुलाते हैं, लेकिन गीता श्री की बातों को जवाब देने से ये इनकार करते रहे और इन्होंने स्पष्ट तौर पर कहा कि इन्हें कोई भी फंडिंग नहीं कर रहा है, सभी इनकी जो जनसभा होती है इसमें सब मदद कर रहे हैं। बने रहिए इसी तरह की खबरों के लिए The News Post के साथ। नमस्कार।